नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी कोंढाली तथा साईनाथ ब्लड बैंक Nagpur के संयुक्त तत्वावधान में राकांपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद चंद्र पवार के जन्मदिन के अवसर पर रविवार दोपहर बारह बज के बारह मिनट पर रक्तदान शिविर की शुरुआत की गई। इस रक्तदान शिविर के अवसर पर इक्यासी रक्तदाताओं ने रक्तदान किया। रक्तदान शिविर का आयोजन स्थानीय राकांपा पदाधिकारियों ने साथ साथ कोंढाली के सरपंच केशव धुर्वे, उपसरपंच स्वप्निल व्यास, नीलकंठराव ढोरे, रामदास मरकाम, संजय राउत, दुर्गा प्रसाद पांडे, प्रशांत खाते, आकाश गजबे, नितिन ठवले, मनोहर वर्मा, चंद्रशेखर चराडे, रुपेश बुराडकर, तुषार राउत, अरुण ठवले द्वारा किया गया। महाराष्ट्र प्रदेश राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के उपाध्यक्ष वेद प्रकाश आर्य द्वारा राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद चंद्र पवार के इक्यासीवें जन्मदिन पर भव्य रक्तदान शिविर का आयोजन आर्य समाज भवन जरीपटका में नासिक राव तिरपुड़े ब्लड बैंक के सहयोग से किया गया। इस शिविर में बड़ी संख्या में नागरिकों ने रक्तदान किया। राकांपा प्रदेश उपाध्यक्ष वेद प्रकाश आर्य ने कहा कि शरद पवार का महाराष्ट्र के सर्वांगीण विकास में सहयोग रहा है। उन्होंने स्थानिक स्वराज्य संस्था में महिलाओं को 50% भागीदारी दिलाई। मराठवाड़ा विद्यापीठ का नाम डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर यूनिवर्सिटी दिलाने में उनके सहयोग कभी भुलाया नहीं जा सकता। इस रक्तदान शिविर को सफल बनाने में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के डॉक्टर परमानंद लहरवानी, प्रकाश भोयर, जगदीश खुशालानी, तरुण रामदासानी, दयाल चांदवानी, जीतू केवल रामानी, रूपचंद मोटवानी, जानी बजाज, धवल विधानी, किशन बालानी, सुरेश सचदेव, दिलीप जायसवाल, निशा खान, संगीता हरिरामानी, राजेश आहूजा, हरीश चौधरी, दिलीप हेमराजानी, प्रकाश हेमराजानी, दिलीप सवलानी, कुमार लाडवानी, मनीष गेहानी, राम वाधवानी, सुंदर बुधवानी, दया लाडवानी, थावर लालवानी, नरेश भोजवानी, अशोक थुतुरकर, मनीष फुलझेले आदि कार्यकर्ताओं ने प्रयास किया। हिंगना तालुका राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सांसद शरद पवार का जन्मदिन कृषि उत्पन्न बाजार समिति के हॉल में केक काटकर बड़े उत्साह के साथ मनाया गया। इस अवसर पर राकांपा मुंबई द्वारा आयोजित कार्यक्रम का सीधा प्रसारण दिखाया गया। जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग, रश्मि कोटगुले, पंचायत समिति सभापति रूपाली खाड़े, राकांपा तालुका अध्यक्ष प्रवीण खाड़े, महेश बंग, खरीद और बिक्री संघ के अध्यक्ष श्यामबाबू गोमासे, कृषि उत्पादन बाजार समिति के उपसभापति योगेश सातपुते, राकांपा महिला तालुका के अध्यक्ष सुरेखा फुलकर, राकांपा डिगडोह मंडल अध्यक्ष प्रदीप कोटगुले, पंचायत समिति सदस्य सुनील बोंदाड़े, आकाश रंगारी, अनुसया सोनवने, गुणवंत चमाटे, राजू ढोले, युवराज पुंड, लीलाधर दाभे, प्रेमलाल चौधरी, अशोक लोहकरे, अनूप डाखले, दीपक वर्मा, राजा तिवारी, प्रमोद फुलकर, मंगेश भांगे, प्रेमलाल चौधरी, विठ्ठल हलके, शैलेश रॉय, विजय बोपचे, विजय मेश्राम, यूसुफ खान पठान, रामू महले, मूलचंद राठौड़, सुरेश चौहान, विश्वेश्वर यादव, विजय कचौरे, सरला लोखंडे, उषा बावने, पुष्पा सातवने, रंजना पाटिल, सरस्वती धवले, वर्षा दुर्गा, वृषाली साथवने, सुमित वानखेड़े आदि हिंगना तालुका रापाका पदाधिकारी और कार्यकर्तागण उपस्थित थे। भारतीय वायुसेना का हेलीकॉप्टर हाल ही में कुन्नूर में दुर्घटनाग्रस्त हुआ, जिसमें तीनों सशस्त्र सेनाओं के सेनापति सीडीएस जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी मधुलिका सहित तेरह लोगों की मौत होने से पूरे देश में दुख की लहर छा गई है। सर्वमानव सेवा संघ तरोडी शाखा ने सभी दिवंगत आत्माओं को श्रद्धांजलि अर्पित की। कार्यक्रम में प्रमुखता से सर्वमानव सेवा संघ के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा, बिड़गांव के सरपंच निकेश कतुरे, उपसरपंच संतोष तिजारे उपस्थित थे। कार्यक्रम में अध्यक्ष बेलसरे, प्रीतम बोकड़े, राहुल केदार, प्रदीप वासनिक, रजत पराते, पारस पैगाड़े, ओम प्रकाश भेंडारकर, मोइनुद्दीन आजाद, जीएस राउत, रविंद्र तायड़े, संजय बेलसरे, प्रशांत बोरकर, पंकज मून, अमित मरघड़े, शरद समरित, शैलेश देशमुख, नाभा मन्ना, संजय डबरासे, नामदेव इंगोले, रोशन तेलंग, जयश्री बोकड़े, वीना डोमड़े, कुंदा चिंचमलकर, डिम्पल पगड़े, विद्या देशमुख, विश्रांति केदार, अमृता मन्ना, शारदा वासनिक, कविता तायड़े आदि उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन प्रीतम बोकड़े ने किया। देश की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने एवं समाज की आर्थिक उन्नति को अधिक गति देने की आवश्यकता है। इसीलिए सहकारी क्षेत्र के कार्यकर्ताओं को संगठित होना अत्यंत आवश्यक है। इससे सशक्तिकरण होगा। ये आह्वान सहकार भारती के महाराष्ट्र प्रदेश महामंत्री विवेक जुगादे ने किया। सहकार भारती की कार्यकारिणी विवेक जुगादे की अध्यक्षता में घोषित की गई। महानगर अध्यक्ष पद पर साधना सहकारी बैंक के अध्यक्ष घनश्याम कुकरेजा का चयन किया गया। नारायण गुरु नागरी सहकारी पंत संस्था के अध्यक्ष किरण रोकड़े का महामंत्री पद तथा शुभलक्ष्मी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के निर्देशक गंगाधर लेंडे का संगठन मंत्री के पद पर चयन किया गया। इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि नीलकंठ देवांगन, महाराष्ट्र प्रदेश महिला प्रमुख नीलिमा बावने, Nagpur जिला पतसंस्था फेडरेशन के अध्यक्ष राजेंद्र घाटे, Nagpur विभाग प्रमुख विनोद भीमनवार, सह प्रमुख मनोज पांडे, प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य अंजलि मुले, विजया भुसारी उपस्थित थे। Nagpur महानगर कार्यकारिणी में उपाध्यक्ष भरत महाशब्दे, राजेंद्र घाटे, अभिजीत केलकर, स्वप्निल भोंडे, सुधाकर इंगोले, सचिव संजय दहेलीकर, राहुल कोलगड़वार, कोषाध्यक्ष शरद पाठक, महिला प्रमुख उर्मिला सराफ, सह प्रमुख वृषाली शिलेदार, प्रसिद्ध प्रमुख छाया शुक्ला, कार्यालय प्रमुख मंगलदीप ताजन, सह प्रमुख प्रमुख सुरेश बिनेकर आदि पदाधिकारियों एवं सदस्यों का चयन किया गया। अखिल भारतीय सिंधी समाज विदर्भ प्रांत की ओर से राष्ट्रपति अवार्ड से सम्मानित राजेश आसुदानी को समाज में अलग अलग उपलब्धियां हासिल करने पर शॉल, श्रीफल, स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। साथ ही उनके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी गई। इस अवसर पर अखिल भारतीय सिंधी समाज विदर्भ प्रांत के अध्यक्ष गोवर्धन कोडवानी, राष्ट्रीय सलाहकार सुंदरलाल तारवानी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष चंद्रभान सेतिया, राष्ट्रीय सचिव दौलत कुंगवानी, राष्ट्रीय सचिव सतीश मीरानी, संस्था संरक्षण वाधनदास तलरेजा, महासचिव रवि चंदवानी, विदर्भ प्रवक्ता अशोक आहूजा, सहसचिव हरीश मूलचंदानी, देवानंद मोटवानी, राजेश केवल रामानी, सुरेश नाथानी, अशोक खाचंदानी, श्रीचंद मोहनानी प्रमुखता से उपस्थित थे। राष्ट्रीय अध्यक्ष शंकर नागरानी व वासु कलवानी के मार्गदर्शन में सामाजिक कार्य जारी है। सेवाभावी संस्था देवता सेवा संघ के तत्वावधान में कैंसर से संघर्ष कर रहे बच्चों के जन्मदिन मनाने का अनूठा आयोजन धरमपेठ स्थित कार्यालय में किया गया। कार्यक्रम में मंच पर संस्था के अध्यक्ष किशोर बावने, कला मंच के संस्थापक नरेंद्र सतीजा, नीलिमा बावने, सुधीर बाहेती एवं कस्तूरी बावने उपस्थित थी। अपने प्रास्ताविक भाषण में कस्तूरी बावने ने संस्था की गतिविधियों के बारे में विस्तृत जानकारी दी। कार्यक्रम में विशेष रूप से आमंत्रित प्रज्ञा एवं कैंसर पीड़ित बच्चों का जन्मदिन मनाया गया। केक काटा गया एवं बच्चों को उपहार प्रदान कर उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए शुभकामनाएं दी गई। अपने संबोधन में नरेंद्र सतीजा ने कहा कि कैंसर से डरे नहीं, अपितु सतर्क रहे। हमें कैंसर को हराना है, हम जागरूक रहे, समय समय पर जांच करवाते रहे। किशोर बावने ने बताया कि हम पंद्रह वर्षों से कैंसर पीड़ितों की सहायता करते आ रहे हैं, यही हमारा संकल्प है। इसी तरह हमारी कोशिश है कि रक्त के अभाव में किसी को अपनी जान न गंवानी पड़े। हम बुजुर्गों की सेवा हेतु भी प्रयासरत है। कार्यक्रम का संचालन नीलम बोवाड़े ने किया, आभार छाया शुक्ला ने माना। कार्यक्रम में गायिका मानसी भांदक्कर, अनिल खत्री आदि की उपस्थिति रही। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस पर अनेक कार्यक्रम आयोजित किए गए। प्राइमरी कक्षा के विद्यार्थियों ने ऑनलाइन कार्यक्रम में भागीदारी निभाई। पांचवी कक्षा के विद्यार्थियों ने ड्राइंग बनाई। छठवीं एवं सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों ने निबंध लिखे। पहाड़ों के संरक्षण के प्रति जागरूकता फैलाना हमारा मुख्य लक्ष्य है। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने पहाड़ों का जीवन खतरे में विषय पर विद्यार्थियों को संबोधित किया। पृथ्वी का लगभग 27 प्रतिशत हिस्सा पहाड़ों से ढका है। ग्लोबल वार्मिंग और दूसरे कारणों से अब पहाड़ों का जीवन भी खतरे में है। संयुक्त राष्ट्र ने उन्नीस में सतत विकास आयोग सीएसडी के दौरान फ्रेजाइल इकोसिस्टम का प्रबंधन, सतत पर्वतीय विकास का डॉक्यूमेंट एडॉप्ट किया। इसके अनुसार पहाड़ों की सुरक्षा और संरक्षण की आवश्यकता थी। इसे देखते हुए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2003 में 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। हर साल अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस पर एक खास थीम के साथ मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम है सतत पर्वतीय पर्यटन। हम सभी प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए जागरूकता फैलाने के लिए एकत्रित हो जाए। पृथ्वी के जलवायु सुधार के लिए पर्वतों का संरक्षण बेहद जरूरी है। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में संपन्न हुआ। भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 31 अक्टूबर 2003 को भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को अपनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय कमेटी ने माना कि भ्रष्टाचार एक जघन्य कृत्य है, किसी भी लोकतंत्र के लिए खतरा है। हर वर्ष करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के नाम से एक रिपोर्ट प्रकाशित होती है। ये रिपोर्ट बताती है कि कौन से देशों में कितना भ्रष्टाचार है और इसे नियंत्रित करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं। इस रिपोर्ट की माने तो पिछले पंद्रह वर्षों में किसी भी देश की कोई महत्वपूर्ण प्रगति नहीं देखी जा सकती है। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार दो इस अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस ये देखने के लिए मनाया जा रहा है कि सरकारें, सिविल सेवक सहित अंतर्राष्ट्रीय हस्तियां अपने देशों में बढ़ रहे भ्रष्टाचार से निपटने के लिए क्या कदम उठा रहे हैं। आपका अधिकार आपकी भूमि को भ्रष्टाचार को न कहे थीम पर कार्य किया गया। बता दें कि करप्शन इंडेक्स में भारत विश्व रैंकिंग में एक सौ चौरानवे देशों में से बयासीवें स्थान पर है। हालांकि भारत ने चीन, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अन्य पड़ोसी देशों से बेहतर प्रदर्शन किया। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
Nagpur परिवार न्यायालय में राष्ट्रीय लोक अदालत के दौरान निपटाए गए 28 मामलों में से 14 का सौदापूर्ण ढंग से निपटारा किया गया। इस दौरान विवाद की स्थिति में कुछ दंपति के साथ रहने को राजी होकर घर चले गए। प्रधान न्यायाधीश एम एम ठाकरे के मार्गदर्शन में शनिवार को लोक अदालत का आयोजन किया गया। लोक अदालत में विवादों के निपटारे के लिए कुल बयासी वादियों का नामांकन हुआ, जिनमें से 28 ने भाग लिया। मामलों से निपटाने के लिए दो पैनल बनाए गए। जज बीबी पाठक और A A Dhune, advocate Usha Gujar, advocate Sunil Gaikwad, counsellor R R Kotwal और डीवी देशमुख ने पैनल का नेतृत्व किया। रामटेक तालुका कानूनी सेवा समिति और बार संघ रामटेक की ओर से दीवानी और आप और आपराधिक बैंक क्रेडिट यूनियनों के प्री फाइलिंग मामले, ग्राम पंचायत के आवास और जलकर के मामलों की सुनवाई हुई, जिसमें कुल तिरसठ मामलों में से तीन दीवानी एवं सात फौजदारी मामले, 45 पूर्व एवं आठ जल एवं गृहकर मामलों में कुल अट्ठाईस लाख पचासी हजार पाँच सौ तिहत्तर रुपए का निराकरण किया गया। इस राष्ट्रीय लोक अदालत का उद्घाटन द्वितीय सिविल जज ए ए कुलकर्णी ने किया। रामटेक तालुका कानूनी सेवा समिति के अध्यक्ष और सिविल जज वीपी धुर्वे, साथ ही सिविल जज ए ए कुलकर्णी ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम की शुरुआत की।
दुनिया को आज अहिंसा और संयम की आवश्यकता है। यह दोनों गणजैन समुदायों के सदस्यों की पहचान है। भगवान महावीर का संदेश दुनिया भर में जन जन तक पहुंचाएं। यह उद्गार श्रमण संघ के उपाध्यक्ष प्रवर प्रवीण ऋषि महाराज साहब ने व्यक्त किए। आचार्य सम्राट आनंद ऋषि की 109वीं दीक्षा जयंती रविवार को धनसन लॉन्स वर्धमान नगर चौक में सामायिक आराधना दिवस के रूप में मनाई गई। महाराज श्री ने कहा कि Nagpur वासी भाग्यशाली है कि मेरे गुरु आचार्य सम्राट आनंद ऋषि का चतुर्मास Nagpur में हुआ था। उन पलों की यादें ताज़ा करने के लिए Nagpur आया हूँ। उन्होंने कहा कि आचार्य श्री के नाम पर आनंद प्रतिष्ठान की नींव भी Nagpur में ही रखी गई। आचार्य श्री ने जीवन के अंतिम दिन भी नया श्लोक याद किया, अपना संकल्प हमेशा पूरा किया। पंजाब में विहार के दौरान वहां का एक गांव नहीं छोड़ा। 75 साल की उम्र में अपने शरीर की चिंता किए बगैर बुल्ढाना पहुंचे। उन्होंने अपने लिए कोई सुविधा नहीं ली, लेकिन दूसरे को परेशान नहीं देख सकते थे। गुरुदेव का सपना था कि मेरे परिवार का कोई सदस्य आर्थिक अभाव में न हो। हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा रविवार को प्रातः साढ़े छह बजे केंद्र परिसर में लोकप्रिय प्रातःकालीन संगीत सभा ब्रह्मनाद का आयोजन किया गया। इस आयोजन में इंदौर मध्य प्रदेश के सुप्रसिद्ध संगीतकार एवं संगीत आयोग संयोजक सचिन पटवर्धन द्वारा स्पेनिश वीणा वादन की प्रस्तुति दी गई। इस संगीत सभा का उद्घाटन संस्कार भारती के अखिल भारतीय पदाधिकारी चंद्रकांत घरोटे, दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur के निदेशक डॉक्टर दीप खिरवड़कर, सहायक निदेशक कार्यक्रम दीपक कुलकर्णी एवं कार्यक्रम संयोजक शशांक दंडे ने दीप प्रज्वलन कर किया। इसके पश्चात chief of defence staff general Bipin Rawat को श्रद्धांजलि देने हेतु दो मिनट का मौन रखा गया। सचिन पटवर्धन ने अपनी प्रस्तुति का प्रारंभ राग बसंत मुखारी की सुमधुर प्रस्तुति से किया। इसमें उन्होंने रूपक मध्यलय एवं द्रुत तीन ताल इन तीन बंदिशों की प्रस्तुतियां दी। उन्होंने अपनी सुमधुर प्रस्तुति का समापन भैरवी की मंत्रमुग्ध कर देने वाली प्रस्तुति देकर किया। इस प्रातःकालीन संगीत सभा ब्रह्मनाद में इन्हें तबले पर राम खड़से एवं तानपुरा पर रेणु पटवर्धन ने साथ संगत की। कार्यक्रम का मंच संचालन श्रीमती श्वेता शेलगांवकर इन्होंने किया। इस प्रातःकालीन संगीत सभा का दर्शकों ने आनंद लिया।
संगीत कार्यक्रम मुसाफिर हूँ यारों में सुर संपच वैभवी ग्रुप और artist and organisation welfare foundation द्वारा प्रस्तुत सदाबहार गीत ने कार्यक्रम को सही मायनों में यादगार बनाया। शुरुआत में बाबिता शोलकार और खरे ने हाय रामा ये क्या हुआ की पेशकश की। आनंद भगत के रंग और नूर की बारात और किरण भोसले की एक दो तीन ने उपस्थित श्रोताओं से वाह वाह बटोरी। इन गायकों ने पुराने और नब्बे के दशक के एक से बढ़कर एक गाने गाए। अतिथि गायक नितिन झाड़े ने मुसाफिर हूँ यारो, मुस्कुराता हुआ आहे भरता, योगेश आसरे ने बड़ी दूर से आए हैं, गिरीश बड़े ने सच मेरे यार है और विजया वैंदेशकर ने हाल कैसा है जनाब का की प्रस्तुति की। गीता बावनकर ने आगे भी जाने ना तू, शैलेश कोंडालकर ने जाने कैसे कब कहा, उमेश कुमार ने ओ हंसिनी गाया। अंत में अरुण ने रुक जाना ओ जाना की प्रस्तुति की और इस गीत के साथ कार्यक्रम का समापन हुआ। कार्यक्रम की कल्पना आनंद भगत ने की थी और इसका आयोजन किरण भोसले ने किया था। कार्यक्रम का संचालन ज्योति भगत ने किया। कार्यक्रम का आयोजन लक्ष्मीनगर के साइंटिफिक हॉल में किया गया। मनुष्य बड़े बड़े स्वप्न देखता है और उन्हें साकार करने के लिए पुरुषार्थ करता है, फिर भी उसके सपने अधूरे रह जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? यह एक स्वाभाविक सवाल है। ध्यान से देखा जाए तो इसमें अनेक कारण हो सकते हैं। अपनी औकात से अधिक ऊंचे स्वप्न देखने वाला व्यक्ति उन्हें साकार नहीं कर सकता। स्वप्न को पूरा करने में जिस सीमा तक पुरुषार्थ की अपेक्षा रहती है, उसके अभाव में स्वप्न अधूरा रह जाता है। देश, काल और परिस्थिति की अनभिज्ञता के कारण भी कई योजनाएं विफल हो जाती है। इन सब कारणों में भी एक बड़ा कारण है संकल्पना शक्ति का अभाव। शिथिल संकल्प वाले छोटा सा काम शुरू करने से पहले ही विकल्पों से घिर जाते हैं। अनिष्टा की संभावनाएं उन्हें चारों ओर से घेर लेती है। उनकी आंखों के आगे संदेह का कुहासा छाया हुआ रहता है। कार्यक्षेत्र में उपस्थिति छोटी सी बाधा उन्हें हिमालय की चढ़ाई जितनी दुरूह लगने लगती है। ऐसी स्थिति में काम करने का उत्साह मंद हो जाता है और मन में निराशा भर जाती है। संकल्प शक्ति की बाधाएं चिंता, आशंका, संदेह, भय, व्यग्रता आदि एक बार जो संकल्प किया उसे पूरा करने का प्रण ही संकल्प शक्ति है। श्रीमद तारण तरण मंडल आचार्य महाराज जी की पाँच जयंती के अवसर पर तारण तरण दिगंबर जैन समाज द्वारा सुबह मंदिर विधि, उसके बाद परम पूज्य परमानंद जी महाराज जी के प्रवचन, पश्चात भव्य रक्तदान शिविर संपन्न हुआ।
कार्यक्रम का उद्घाटन समाज अध्यक्ष विक्रांत जैन ने किया। प्रमुख रूप से डॉक्टर व्यास सर, सचिव संजय टक्कामोरे, कोषाध्यक्ष संतोष जैन, सचिव सुनील जैन, नर्मदा प्रसाद जैन, महेंद्र टक्कामोरे, प्रवीण सातवने, सतीश टक्कामोरे, पराग जैन, अजय टक्कामोरे, रज्जू जैन, नरेश जैन उपस्थित थे। सभी रक्तदाताओं का सम्मान किया व आभार माना। कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु रक्तदाता अनुराग जैन, रुपेश टक्कामोरे, सोनू जैन, श्रीकांत जैन, हितेश जैन, लोकेश टक्कामोरे, डॉक्टर दिनेश जैन, सफल जैन, कल्लू जैन, छोटू जैन, अंकित जैन, अंशुल जैन, अमित जैन, योगेश जैन, नितेश जैन, रुपेश जैन, निशिकांत जैन, सम्यक जैन, अभिषेक टक्कामोरे, सिद्धांत जैन व नवयुवक मंडल, मालिका मंडल, महिला मंडल ने अथक प्रयास किया। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर तीन हजार तीन सौ बासठ वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर सात लाख चालीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इस तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत चार मामलों में चार आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे चार हजार सात सौ रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत चार मामलों में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे चौरानवे हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। महापौर दयाशंकर तिवारी की अवधारणा से Nagpur महानगर पालिका के स्कूलों में सुपर 75 वर्ग के छात्र छात्राओं की ऑफलाइन क्लासेस शुरू हो गई है। महापौर दयाशंकर तिवारी ने शनिवार को फुले मार्केट स्थित Netaji market Hindi secondary school में सुपर 75 क्लासेस का अवलोकन किया। इस अवसर पर महापौर ने छात्र छात्राओं के साथ साथ उनके अभिभावकों से भी चर्चा की। इस दौरे के अवसर पर मनपा के शिक्षा अधिकारी प्रीति मिश्रीकोटकर, कोचिंग संस्थान संघ के सचिव जयंत गणवीर, मनीष वाजपेयी, नेताजी मार्केट हिंदी माध्यमिक विद्यालय की प्रधानाध्यापिका साधना सयाम और अभिभावक गण उपस्थित थे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि Nagpur महानगर पालिका के स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र दरअसल बेहद प्रभावशाली है, लेकिन उचित मार्गदर्शन के अभाव में वे अक्सर करियर में आगे नहीं बढ़ पाते हैं। यह पहले ही साबित हो चुका है कि सही मार्गदर्शन मिले तो ऐसे छात्र भी अंतरिक्ष में छलांग लगाने के लिए सक्षम है। Nagpur महानगर पालिका ने सुपर 75 की एक महत्वपूर्ण पहल की है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि ऐसे प्रतिभाशाली छात्रों के सामने भविष्य में अपने सपनों की पूरा करने में कोई बाधा न आए। इस पहल के माध्यम से भविष्य में Nagpur महानगर पालिका के स्कूलों के 75 छात्र इंजीनियरिंग और मेडिकल क्षेत्र सहित देश की सुरक्षा के लिए भी तैयार होंगे।
Nagpur महानगर पालिका घरेलू कचरे से जैविक खाद वर्मी कंपोस्ट का उत्पादन कर किचन गार्डन विकसित करने पर जोर दे रहा है। अरविंद सोसाइटी निवासी अजित कुलकर्णी तथा सेवानिवृत्त उपसमाहर्ता जाधव ने गीले कचरे से जैविक वर्मी कंपोस्ट तैयार कर किचन गार्डन विकसित किया है। शनिवार को धंतोली जोन की ओर से सहायक आयुक्त किरण बागड़े ने सुयोग नगर पार्क में दोनों का अभिनंदन किया। अगर घर में गीला कचरा ज्यादा देर तक रखा जाए तो इससे दुर्गंध फैलता है। कुछ नागरिक क्षेत्र में खुले भूखंडों या मैदान में कचरा फेंक देते हैं। यह क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों के स्वास्थ्य के मद्देनजर खतरनाक साबित हो सकता है। कुछ प्रबुद्ध नागरिकों ने उसी गीले कचरे से वर्मी कंपोस्ट बनाने की परियोजना शुरू की है। वर्मी कंपोस्ट परियोजना के लिए चार फुट बाय दो फुट का बर्तन बनाया जाता है। इसे दो भागों में बांटा गया है। इसके बाद 250 से 300 केंचुए गमले में छोड़े जाते हैं। गीला कचरा गमले में डालने के बाद वे वर्मी कंपोस्ट बनाने लगते हैं। इस खाद का उपयोग हम अपने बगीचों में भी कर सकते हैं। विशेष रूप से यह क्षेत्र में कोई दुर्गंध नहीं फैलाता है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी दक्षिण Nagpur की पहल से राकांपा सुप्रीमो शरद पवार के इक्यासीवें जन्मदिन के अवसर पर पत्रकारों और वरिष्ठ नागरिकों के सत्कार समारोह का आयोजन किया गया। रविवार शाम चार बजे Matoshri Laxmibai Mude high school, Mahatma Gandhi Nagar, Hudkeshwar road, Nagpur में इसे समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता राकांपा के शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे ने की। पूर्व विधायक दीनानाथ पडोले, पूर्व उप महापौर शेखर सावरबांधे, प्रवीण कुटे पाटिल, लक्ष्मी सावरकर, मधुसूदन मुड़े, सुखदेव वंजारी आदि राकांपा नेता व पदाधिकारी मुख्य रूप से उपस्थित थे। सम्मानित किए जाने वाले वरिष्ठ नागरिकों में रमेश केशवराव तेले, बाला बालाजी चिखले, काशीराव राघोबाजी चौधरी, पुरुषोत्तम बकाराम वाणी, बलवंतराव रामचंद्र कापसे आदि का समावेश रहा।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।